Hey everyone, this is Diksha Rathour and welcome back to my channel. तो हमने सीरीज़ स्टार्ट की हुई है सीडीपी के वन लाइनर क्वेश्चन की, जो आपकी ओवरऑल जो pedagogy है उसमें से क्वेश्चन ये लिए गए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं। क्वेश्चन जो है, अध्यापक को पोषक के ज्ञान की आवश्यकता होती है, तो किस लिए आवश्यकता होती है, क्यों आवश्यकता होती है? तो एक तो बच्चे का प्रॉपर तरीके से डेवलपमेंट हो, ठीक है, छात्रों के रोगों की जानकारी के लिए कि बच्चों में आ, कौन से रोग हैं, ठीक है, और अभिभावकों को पोषण का ज्ञान प्रदान करने के लिए अध्यापक को पोषण या पोषक के ज्ञान की आवश्यकता होती है, ठीक है। अनिरंतरता का विकास प्रक्रिया में प्रमुख कारक है, तो ये है साधनों की अनिरंतरता, ठीक है। साधनों की निरंतरता में बालक विकास की गति को बनाती है, तो बनाती है तीव्र। देखिए, अगर आपके पास प्रॉपर एड होगी, अच्छे से साधन होंगे, है ना, साधनों की कंटिन्यूटी होगी, तो उसमें बच्चों का डेवलपमेंट कैसा होता है, तो फास्ट होता है, है ना, और जल्दी होता है। क्लियर। साधनों की अनिरंतरता बाल विकास को बनाती है तो मंद बना देती है, यानी स्लो। नेक्स्ट इज़, एक बालक में विद्यालय के प्रथम दिन अध्यापक एवं विद्यालय के प्रति अरुचि उत्पन्न हो जाती है तो उसका प्रारंभिक अनुभव माना जाएगा, तो माना जाएगा दोषपूर्ण। एक बालक को संतुलित भोजन की उपलब्धता सप्ताह में दो दिन होती है, इस अवस्था में उस बालक का विकास होगा, तो ये होगा अनियमित, है ना, क्योंकि उसको प्रॉपर भोजन उसको नहीं मिल रहा है, सप्ताह में दो दिन ही दो दिन ही उसको मिल रहा है ना, तो ये कंटिन्यूटी तो नहीं है, तो अनियमित रूप से उसका विकास होगा। क्लियर। सर्वोत्तम विकास के लिए प्रारंभिक अनुभवों का स्वरूप होना चाहिए, तो ये होना चाहिए सुखद। एक बालक प्रथम अवसर पर एक विवाह समारोह में जाता है, वहाँ उसको अनेक प्रकार की विसंगतियाँ दृष्टिगोचर होती हैं, यानी वो उनको जो है अनेक बुराइयाँ दिखती हैं, तो माना जाएगा कि बालक का सामाजिक विकास हुआ है, तो कैसा, यानी मंद गति से, है ना। तो आगे बढ़ते हैं। शिक्षण कार्य में बालक के प्रारंभिक अनुभव को उत्तम बनाने का कार्य करने के लिए शिक्षक को प्रयोग करना चाहिए, तो टीचिंग फॉर्मूला जो है शिक्षण सूत्रों का। परवर्ती अनुभव का प्रयोग किया जा सकता है, तो किसमें, विकास की परिस्थिति निर्माण में, ठीक है, विकास मार्ग को प्रशस्त करने में। क्लियर। बाल केंद्रित शिक्षा में प्राथमिक स्तर पर सामान्यतः किस विधि का प्रयोग उचित माना जाएगा, तो किस विधि को, खेल विधि को, है ना। प्राथमिक स्तर की बात यहाँ पर की गई है, उनको प्लेवे तरीके से उनको पढ़ाना जो है सबसे बेस्ट होता है। परवर्ती अनुभवों का संबंध होता है तो किससे होता है, परिणाम से, यानी रिजल्ट से।
शिक्षा में कंप्यूटर का प्रयोग माना जाता है तो ये है प्रगतिशील शिक्षा यानी प्रोग्रेसिव एजुकेशन। किसने अवधारणा रखी थी? इसकी जॉन डीवी ने। बालकों का वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना उद्देश्य है तो ये है बाल केंद्रित शिक्षा और प्रगतिशील शिक्षा का, ताकि बच्चों में साइंटिफिक जो व्यूज़ हैं वो विकसित हो सकें। शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षण सूत्रों का प्रयोग किसकी देन माना जाता है? तो ये माना जाता है प्रगतिशील शिक्षा की। समाज में अंधविश्वास एवं रूढ़िवादिता की समाप्ति के लिए आवश्यक है तो ये है प्रगतिशील शिक्षा। शिक्षा में प्राथमिक स्तर पर खेलों का प्रयोग माना जाता है तो ये किस एजुकेशन में माना जाता है? बाल केंद्रित शिक्षा, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी बनाना उद्देश्य है तो ये किसका उद्देश्य है? बाल केंद्रित शिक्षा एवं प्रगतिशील शिक्षा का। शिक्षण अधिगम सामग्री में प्रोजेक्टर, दूरदर्शन एवं वीडियो टेप का प्रयोग करना प्रमुख रूप से संबंधित है तो किससे रिलेटेड है ये? प्रगतिशील शिक्षा का। बाल केंद्रित शिक्षा में एवं प्रगतिशील शिक्षा में पाया जाता है तो क्या पाया जाता है? घनिष्ठ संबंध। पाठ्यक्रम विविधता देन है तो किसकी देन है? बाल केंद्रित शिक्षा एवं प्रगतिशील शिक्षा की। छात्रों के सर्वांगीण विकास का प्रमुख निहित है, यानी छात्रों के सर्वांगीण विकास ओवरऑल डेवलपमेंट का उद्देश्य निहित है तो बाल केंद्रित शिक्षा एवं प्रगतिशील शिक्षा में। एक विद्यालय में जाति के आधार पर बालकों को उनकी रुचि एवं योग्यता के आधार पर शिक्षा प्रदान की जाती है, इस शिक्षा को माना जाएगा तो क्या माना जाएगा? बाल केंद्रित शिक्षा। विशेष बालकों के लिए उनकी शैक्षिक आवश्यकताओं की पूर्ति की जाती है तो किसमें? बाल केंद्रित शिक्षा में, यानी जो स्पेशल चाइल्ड है उनकी एजुकेशनल नीड को पूरा किया जा सके तो ये होता है चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में। बालकों को विद्यालय में किसी जाति या धर्म का भेदभाव किए बिना बालकों को उनकी रुचि एवं योग्यता के अनुसार शिक्षा प्रदान की जाती है तो उनकी इस शिक्षा को माना जाएगा आदर्शवादी शिक्षा। बाल केंद्रित शिक्षा एवं प्रगतिशील शिक्षा है तो एक दूसरे के पूरक। एक बालक की लंबाई तीन फुट थी, दो वर्ष बाद उसकी लंबाई चार फुट हो गई। बालक की लंबाई में होने वाले परिवर्तन को माना जाएगा तो क्या माना जाएगा? वृद्धि एवं विकास। स्किनर के अनुसार वृद्धि एवं विकास का प्रमुख उद्देश्य जो है प्रभावशाली व्यक्तित्व।
क्योंकि अगर वृद्धि सही से होगी, विकास सही से होगा तो एक इफ़ेक्टिव पर्सनैलिटी जो है उभर कर आती है ना। परिवर्तन की अवधारणा संबंधित है तो किससे रिलेटेड है? ये है वृद्धि एवं विकास से। बाल केंद्रित शिक्षा एवं प्रगतिशील शिक्षा के विकास में महत्वपूर्ण योगदान है तो किसका है? मनोविज्ञान का, विज्ञान एवं तकनीकी का। वृद्धि एवं विकास का ज्ञान एक शिक्षक के लिए क्यों आवश्यक है? ताकि बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट हो सके। क्रोगमैन के अनुसार वृद्धि का आशय है तो ये है जैविकीय संयमों के अनुसार वृद्धि। सोरेनसन के अनुसार वृद्धि सूचक है तो ये है धनात्मकता का। ठीक है? गैसल के अनुसार संकुचित दृष्टिकोण है तो संकुचित दृष्टिकोण है वृद्धि का। और गैसल के अनुसार व्यापक दृष्टिकोण है तो ये है विकास का, क्योंकि विकास का जो क्षेत्र है वो व्यापक होता है और वृद्धि का संकुचित। ठीक है? यहाँ पर आप ना इसको याद रख लेना। निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य गैसल के विकास के अवलोकन रूपों से संबंधित है? तो ये है शरीर रचनात्मक, शरीर क्रिया विज्ञानात्मक और व्यवहारात्मक। सोरेनसन के अनुसार वृद्धि मानी जाती है तो क्या मानी जाती है? परिवर्तन का आधार। विकास के अनुरूप व्यक्ति में नवीन योग्यताएँ एवं विशेषताएँ प्रकट होती हैं, यह कथन किसका है? श्रीमती हरलॉक का। सोरेन्स के अनुसार विकास है तो ये है परिपक्वता एवं कार्य सुधार की प्रक्रिया। अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तन होते हैं तो ये फ़िज़िकल जो चेंजेस होते हैं, है ना? और अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तन जो होते हैं ना, वो मात्रात्मक होते हैं, ठीक है? और अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तन मात्रात्मक और रचनात्मक, आप इसको ना अच्छे से याद रख लेना। अभिवृद्धि वृद्धि की प्रक्रिया चलती है तो कब चलती है? गर्भावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक। अभिवृद्धि का क्रम मानव को ले जाता है तो किसकी ओर? वृद्धावस्था की ओर। अभिवृद्धि कहलाती है कोशिकीय विधि। अगला पॉइंट जो है, अभिवृद्धि एक धारणा है संकीर्ण। अभिवृद्धि एक है तो ये है साधारण प्रक्रिया। अभिवृद्धि की प्रक्रिया संभव है तो ये है मापन के थ्रू। अगला जो है, विकास की प्रक्रिया चलती है तो गर्भावस्था से बाल्यावस्था तक। अभिवृद्धि का संबंध है तो शारीरिक परिवर्तन से। विकास की प्रक्रिया में होने वाले समाज होने वाले परिवर्तन कहे जाते हैं तो शारीरिक, मानसिक और सामाजिक। तो डियर, ये आज की क्लास के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सीडीपी के, और ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, अगर आप कांटेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। So thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।